सभी पत्रकार साथियों का सुवागत है पहुती दंभीर विशेपर मैं बात करने के लिए आपके पास आया हूँ देश में जो महौल चल रहा है कही सालों से चल रहा है जो एजन्सीज हैं उनको एक टूल की तरह एक औजार की तरह हत्यार की तरह इस्तिमाल किया जा रहा है कोई भी विपक्ष का नेता कोई भी विपक्ष का कोई लीडर अगर बीजेपी के जुलम जबर के खिलाब बोलता है तो उसके घर पे एडी आती है उसके घर पे सीबियाई आती है इंकम टेक्स आती है और यह अंडेक्लियर्ड एमर्जेंसी की तरह देश के हलात हो गये हैं यह बात आज मैं इसलिए कह रहूं कि यही बात आडवानी जी ने कही थी कि अंडेक्लियर्ड एमर्जेंसी वाले हलात हो जाएंगे तो आज हलात वही हैं गुवर्नर जहां इनकी सरकार नहीं है वहां गुवर्नर के जरीए राज्यपालों के जरीए तंग किया जा रहा है मैं भी उसका पीडित हुएक केरला के मुख्यमंत्री अभी जंत्रमंत्र पर आके गए तमिल्ला डूक के मुख्यमंत्री अपने गुवर्नर से तंग है उनका गुवर्नर भाशनी नहीं पढ़ता उनका लिखा हुआ विधान सावा में जो पढ़ना होता है बजट सेशन में ममता दीदी को हर रोज तंग किया जा रहा है हिमंत सुरेन को गिरिफतार कर लिया दिल्ली में अर्विंग केजरिवाल साहब को जब भी कोई काम करते हैं LG टांग अडाता है बीच में सुप्रीम कोर्ड के जरिए सरकार चलानी पड़ रही है हम भी सुप्रीम कोर्ड में पह पैसा रोका हुआ है आठ हैजार करोड से ज्यादा पंजाब का पैसा रोक रखा है हम कोई भीक तोड़ी मांगते हैं वह हमारे टेक्स का पैसा है पंजाब के लोगों का हिस्सा है वो योगदान है फिर गोवर्नर्स के जरिए सुप्रीम कोर्ड में मुझे जाना पड़ा ग सुप्रीम कोट के पांच जीरो के बेंच ने कहा सर्वसिस जो हैं वो अर्विंद केजरिवाल जी के पास सरकार के पास रहनी चाहिए सुप्रीम कोट का पांच जीरो का फैसला नहीं माना उसी दिन उसी दिन ओर्डिनस जारी करके, कहते नहीं, अर्विन केजरीवाल को काम नहीं करने देंगे, हम, क्या हस्पताल बनाने वाला, आज आज दिली में हस्पताल बनाने वाला, जिससे पूरे देश में हेल्थ करणती लेकिया आई, पैरसीटा मोल की छोड़े सी टैबलेट से लेके 40-50 लाग जो टेस्ट है फ्री हैं आप लोग भी जाते होंगे आपके रिष्टेदार भगवान ना करे को यसी बमारी हो हस्ताल बनाने वाला जेल के अंदर इस्ते अंदर जैन दिल्ली में स्कूल बनाने वाला जिसने लाखों बच्चे गरीबों के बच्चे नीट में जाने योगे कर दिये मनीश सोदिया जेल के अंदर है राज्य सवा में मोदी जी के खिलाब उठके बोलने वाला संजे सिंग अंदर है अभी अर्विन केजरिवाद साब को ले गए मतलब मुझे समझ नहीं आती कि देश में लोकतंतर है कहां है तीवी पत्रकार को है अगर एसी रिपोर्टिंग कर दे पत्रकार को पकड़ के लेके जाते हैं कोई यूट्यूबर के बारे में कोई यूट्यूबरा कोई बोल दे कुछ उसके लिए कनून लेके आए जह आपका content जो है यह बढ़का हुँ है हेट स्पीच माना जाएगा इसको, सबसे ज्यादा हेट स्पीच कौन देता है देश में ? सबसे ज्यादा हेट स्पीच विजेभीवल देते हैं, गोली मारो, यह आतंगभादी हैं। इंको बोट दोगे तो आपके घरों में आएंगे, हाट स्पीच तो यह है दो साल में 43,000 सरकारी नोकरे दे के आपके सामने कड़ा हूँ, दो साल में हमने 839 आम आदमी क्लिनिक बना दिये, सबा क्रोड से ज्यादा लोग वहां पर आके दबाई लेके ठीकों के चलेगे, क्या ये काम नहीं करने चाहिए हमें, आम आदमी क्लिनिक को बंद करने के लिए National Health Mission का पैसा रोक रखा है, ये ना बनाओ जी, फिर 26 जनवरी की परेड में पंजाब की जहांकी नहीं हुई, क्यों जी, आजादी में 80% योगदन सा हमारे बज़र्गों का, हमारे पुर्खों ने कुर्वानियां दी, और 15 अगस्त और 26 जनवरी, आप पंजाब के बिना मना बना लोगे, कैसे बना लोगे, how dare you are, किसने, वो होते कौन है, शीद भगत सिंग की जाकी को, जिसमें शीद भगत सिंग, करतार सिंग सराबा, लाला लाज पत्राई, मदला डींगरा, जलेयां वाले बाग का कांड, जिसमें वो थे जाकी में, उनको रिजैक्ट करने वाले ये कौन होते हैं, ये भगत सिंग से बड़े हो गए, जिन्होंने देश लेके दिया, अब उनी के खिलाब कर रहे हैं, मुझे तो ये शक है, अगर इनका बस चले तो ये राश्ट्रिय गीत, जन गन मन से पंजाब का नाम निकाल देंगे, अगर इनका बस चले तो इतनी पंजाब के लड़के खड़े हैं सीना तान के, कोई भी दुश्मन की तरफ से कोई गोली आती है, सब सबसे पहले पंजाबियों का सीना है, तो ये इतना है, हमें नफर्त करते हैं, अब आर्बिन केजरिवाल ने क्या किया, हम कहते रहे कि ये गिर्फतार करेंगे, बहान न डून रहे हैं, मुझे ये बता दीजिए, टाइमिंग क्या है, ये क्या चाहते हैं, विपक्ष का कोई भी नेता इस एलेक्शन में चुनाप परचार ना कर पाए, ये एलेक्शन शीनना चाहते हैं, तीन दिन पहले रशिया में क्या हुआ है, अठासी प्रसेंट बोट, पूटिन, 2030 तक, आगे 40 तक भी जाएगा, और वो 12 प्रसेंट हैं, वो खराब होई बोट हैं, उनके खिलाब नहीं, वो डल सकता कोई, तो ये भी तो पूटिन की रास्ते पर ही चल रहे हैं फिर, ये डिक्टेटर्शिप है, आक रात को आठ बज अगते रहो, उसके बाद ले जाौ, फिर देखते हैं बाद में, रिमान मांगेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, रर एक देश भक्त बंदा है वो, अगर पैसे कमाने होते, इंडियन रेविंग सर्विस में पैसे कमाने होते तो अपनी अच्छी बली नौकरी को चोड़ते तो इनको यही लगता रहता है कि हमारी तरह सारी सादू को सभी लोग सादू लगते हैं चोर को सब चोर लगते हैं इनके एलेक्टरिक बॉंड का क्या हुआ आठ ही आर क्रोड के आसपास जब इलेक्टरिक बॉंड निकले हैं कहते हैं तो चंदा है अज अगर कोई अच्छे काम करें कहते हैं नहीं तरह धंदा है अभी मैं परवार से मिलके आया हूँ बेटा और बेटी हैं आगे के एक्जाम देने हैं उन्होंने किसे मिलने जाना है कुछ किताब बें इस से ले वसके उनको बाहर नी निकलने दे रहे हैं रिष्टेदारों के फोन आ रहे हैं ये पुलस से प्रमीशन लेनी पड़ रही है क रहे हैं विखेंगेंगे जी दो बन्दों कोई भी वेजेंगे ये चार हैं अ दया है बच्चों का क्या कराश्ओर के उनकी पत्नी का क्या क्या करीकी मांते हैं इलेक्षन कमिश्ण की मानते हैं नहीं मानतेaisamed सीबय की मानते हैं नहीं मानते नितिय योग की मानते हैं नहीं मानते यह तो कमाल है मतलब मैं ही मैं हर जगा मैं ही मैं तो यह बहुत ही निंदनी है आमाद्मी पार्टी अब छोटी पार्टी नहीं है दस साल में राष्ट्रिय पार्टी बन गई दस साल में दो राजियों में हमारी सरकारे हैं, दस हमारे राजसभा के मेंबर हैं, एक हमारा लोकसभा के मेंबर है, पांच MLA हमारे गुजलात में हैं, दो MLA हमारे गोवा में हैं, मद्धिब रित्मिय सिंगरॉली में हमारी मेर है, और चंडीगड का मेर हमारा है, और वो तो पते ही होगा ना कि यह डेमोगरासी अपर कैसे गिंग रहा था वो चतिस बोट गिनने थे 36 बोट कैमरे लगे हुए थे कैसे गिन रहा था ऐसे बोर्ट देखके जब सुप्रीम कोड गए तो जस्साब ने कहा कि दिखाए कहा है बोर्ट ये वह आठ के आठो बोर्ट उन्होंने वैलेड करार दिये और पहली बर हुआ है जुडिशन हिस्ट्री में कि कोई मेयर का नाम सुप्रीम कोड ने जारी कर दिया कि ये मेयर होगा तो अगर 36 बोर्ट में से 8 बोर्ट खराब कर दिये मतलब आलमोस्ट 25 परसेंट मुझे इस बात का कोई हैरानी जब खुशी नहीं है कि हमारा मेयर बन गया मुझे इस बात की बहुत चिंता है कि 36 बोर्ट में से 8 खराब कर दिये अभी 4 जून को 92 बोर्ट गिले जाएंगे उनमें क्या करेंगे ये बोर्ट कहीं डलता है जाता कहीं और है जीतता कोई और है ये उन्होंने एलेक्शन को ऐसे समझ रखा है जैसे बस अब हमारा ही काम ह हम कहते रहे पिछली बार भी अर्विंग के जिवाल जी ने कहा था कि अगर ये आगये ये सभिधान बदल देंगे और बाबा साब का डॉक्टर भीमरा अमेद कर जी का सभिधान बचाना है अभी जो देश में चल रहा है पूरी दुनिया देख रही है उसको सबको पता है लेकिन ऐसे किसी पड़ोसी जा किसी बदेशी राष्टपती से कह लवा लेना कि यू आर दा मोस्ट फेमस प्राइम मिनिस्टर आफ दा वार्ड और अभी किसानों की समस्या थी हर्याना के बाटर पर रोक लिया पत्रकारों ने मुझसे पूचा मैंने का जी उनके दिल्ली क किसान हैं मैंने मोदी जी डिल्ली का हो आय फिर हमदबा शोड के जीत के आएंगे वह देश का राज करने के लिए तो वहीं पर आएगा सारा देश उनको दिल्ली को नहीं आने रहोर से ज्यादा नहीं लगादी थी लायवें हमारे वालने लगा हुई हुई उनको पर का युद्र कवा दिया मोदी जी ने अच्छा आप उनके युद्र कवा सकते हो अपने किसानों से बाद नी कर से 200 किलिमेटर कमाल है है हद है यह यह डेमोक्रासी नहीं है मैं आपके जरी आपके टीवी केमन के जरी क्रोड़ों लोगों को जी कहना चाहता हूं आम आदमी पार से गिर्फतार करोगे अर्विंद केजरीवाल एक व्यक्ति नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक सोच है हम चटान की तरह उनके साथ मैं भी अपना काम छोड़के आया उनके लिए उन्होंने जब दिया नयोता पूरे देश को कि अच्छी राइनिती करने के लिए मुझे अ आम घरों से बेटे-बेटियां जीत कर हमारी कुर्सियों पर क्यों बैठ गए यह पंगा है यह पांद सब्सक्राइब पार्टी को पर बड़ा संकट है और जिससा कोई संकट नहीं है पार्ट देखो हम बो पत्ते नहीं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आंधियों को कह है दो अपनी उकात में रहें सो पार्टी कुछ निवा पार्टी और और मजबूत होके निकलेगी मैं आपको कह रहा हूं कि अर्विंद केजरीवाल एक व्यक्तिनी एक सोच है इतने दस सालों में देश में क्रोडों केजरीवाल पैदा हो चुके हैं उनको कहा कहा गिरतर कर ही है किसकी स्वकार गिरानी है किसकी तोड़नी है किसकी MLE खरीदने हैं अभी तक यही तो करते आए हैं जहां पर जीते नहीं वहां खरीद लेते हैं जहां पर जीते हैं तीस बंदों से स्तीफा ले लो फिर बाइलेक्शन करवा लो हाउस की संख्या कम करके सुबा चार बज जारा गुवर्न को जगा लो कि ओध करवा एक बर ओध करवा यह तो ट्रम्प ने में सलाह नहीं पहले मांगी होगी बना ट्रम्प को भी पिछली बार जे अधले बाकी बाद में आमेशाजी को भेज देंगे वांठी कर लेंगे अधा बाद कर सब्सक्राइब निचे वड़ी कोड़े पिछिजा मांगे पर दस दिन दारमांड मंगन गे पंधर जुडिश्य रमांड होगा फिर जमानतां कैंसल कराउन गया होगा हूँ जब किसी क कोड़ी मानते ही नहीं है । वा कि अब बीजेपी को खतम करने में वह ख्यारोपी वह है बीजेपी को डरी वही है कि यार केजरी वाले गड़ा गया ना यह हमें इससे डर है उनको कॉंगरस से क्या डर उनको बाकी पार्टियों कि पते निकितने बड़ी-बड़ी फैले बना के रखी हुई है जूठी सची ब माम आदिव पार्टी क्योंकि इतना तेजी से जा रही है आगे तो इनको लगता है यहां भी जाते हैं तो अभी पंजाब में देख लेंगे पंजाब में अच्छा जा रहा है अब कुर्शेतर में गुजरात में हम सब जगह पी जाएंगे तो इसलिए उनको मुख्यरोपी तो इंडिया जंता पार्टी के लिए खत्रा है वह मुख्यरोपी है मुख्यरोपी इंडिया लाइंस के बड़े लीडर की मीटिंग है आरविन केश्वाल के गिरफ्तारी को लेके अब चिंतित हैं कि पहले हमन्सुरें के गिरफ्तारी और वहीं कि रही है तो इंगता strategy बना कि यह यह मामला के लाव और 22 इंये मामला दे मुख्रैसी को बचाने का ये मामला लोगतंतर को बचाने का प्रवार हास लेचा है कि बाइझ को के जो बतनी है उन्होंने को पहली बार नहीं ऐसा देखा रामलिला ग्राउंड इस पाटी निकली, कितने दन अंचन चलते रहे, जेल में भी पहले जाते रहे, तो यह ऐसी बात नहीं है कि परवार में कोई शिकन नहीं है, हाँ, लेकिन आम आदमी पार्टी को जो यह कह रहे हैं कि डीरेल कर देंगे, परचार नहीं करने देंगे, यह इनकी गल्त भहमी है, क्योंकि प हमारी पी एसी है, हाई कमांडर, उनकी साथ मीटिंग करने हैं, लेकिन हम इस कितना है, हमारा अलाइंस जो है, वो बिलकुल मजबूत है, अलाइंस के पूरे सातियों ने विरोध भी किया है, और आने वाले दिनों में, और ज्यादा हम एलेक्शन कमिशन को भी लिखेंगे, कि एक नैशल पार्टी के नैशल कन्वीनर को आप पकड़ के, आप उस समय जब परचार करने जा रहा है, तो ये क्या डेमोक्रासी हो गई, आपने सिभशेना तोड़ दी, आपने शर्दपवार की पार्टी तोड़ दी, ठीक है, आपने जो चाहते हो कि इसको तोड़ दो, इसको इसका चोचनाव चिन चीन लो, इसका ये चीन लो, ये चीना चप्टी ज्यादा देर नी चलती, मैं इतना जूट चल रहा है देश में, मैंने पार्लिमेंट में भी कहा था, ये क्या कर रहे हैं, ये देश को तोड़ने की बाते कर रहे हैं, ये देश के टुक्रे टु दर्या है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये हम आरी पार्टी जो है वो बहुत जोश में है जगा जगा पे आज पूरे देश में विरोध भी किया है और अर्विन केजरिवाल इस संकट के समय से बड़े नेता बनके उबर के आएंगे और लोगों को कि आप उपर में ज्यादा जिम्मेदारी आ गई क्या लगता कि आप उस भूमिकाम होंगे पहले भी जाता रहूं ऐसी कोई बात नहीं है मेरे लिए को नई बात निया और विंजी मेरे बहुत मेरे बड़े भाई हैं वो बहुत यकीन करते हैं और जाएंगे जहां भी मुझ चराइब जाओंगा कुर्क्षेत्र भी जाओंगा आने वाले दिलों में जहां मुझे प्रटी निकाल मैं जाओंगा मैं पार्टी कभा फाधर सिपाहि न कि दो अब 117 में से दो बान्दमी वाले को सवाल पूच रहे हो आप कि पाजपा कहते हैं इस यह जोगा यह फ्यालि पार्टी के जो हमारे MLA है ना वो विकाव नहीं है विकाव कीमत उसकी लगती है जो मंडी में हो हमारा जो MLA है हमारे जो पार्टी के विलंटिर है वो विकाव नहीं है वो मंडी में एवेलेवल नहीं है कीमत क्या लगा होगा उनकी मांसा पंजाब ने विच एलाइंस नहीं है, इंडिया एलाइंस नहीं है, पर इसे बावजू कॉंग्रस ले जिड़े भी विदा एक ने ओहो एटीज नू निंदा कर रहे ने जिस तरीके दिन अल गिरस्कारी हो यह यह जिए पर पंजाब कॉंग्रस लीडर सेलिब्रेट कर के डिले प्जाब कॉंगरस दे अब लिडर है गयो थे प्जाब कॉंग्रस लीडर है गये वह आपस दिया लड़ाईं ठीक हा लड़नी यार इसकड़ीगा